गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स व्यारे बच्चों आज असी अपना अगला टॉपिक जड़ा शुरू करन जा रहे हैं वो है हनी कॉम वीव यह जड़ी हनी कॉम वीव है यह भी टावल वीव है जिस तरह असी अपने लास लेक्चर देविच असी मॉकली नों वीव पड़ी सी हका बैक वीव पड़ी सी यह दोने वीव ही टावल वीव सी क्योंकि यह जड़ी हैं दोने वीव सी यह टावल फैब्रिक बना ली यूज कि की जंदी है इस तरहह यहनुँ असी डाँवल वीब भी कह सक Tá अ ये जटी हंदी हां इस दियां दो टाइप्प्स हन पहली टाइप्स है और्टनरी हनी कょ मुँँव ए सेकंद है ब्राइटन हनी कु मधिर पहली हैं डिसकस करांगे औरटनरी हनी क או में बारे इस ordinary honeycomb weave दी certain important practice किच कीन है पहले जी ordinary honeycomb weave बारी discuss करन जा रहे हैं कह रहे है जी it is also a towel fabric यह जड़ी ordinary honeycomb weave दे द्वारा जड़ा कपड़ा बन्दा है वो एक towel fabric create कर दी है बना दी है so it comes under the category of the towel weave so as करके जड़ी honeycomb weave यह ordinary honeycomb weave है एक towel weave दी category दे अंदर अंदी है surface of the fabric is rough इस honeycomb weave दे द्वारा जड़ा कपड़ा पड़िउस किता हैंदा वो द जड़ा surface उन्दा rough हुन्दा है असी जड़ा last towel fabrics भी जड़े पड़े सी अपका back weave मौकली नो भी वो भी towel fabric सी ओन्ना दे surface भी rough सी एसे तरह ही इस honeycomb weave दे द्वारा जड़ा towel fabric create किता जान्द है वो दा surface भी rough हुन्दा construction इस simple इस weave दे द्वारा ordinary honeycomb weave दे द्वारा ज़े सी towel fabric create करना जाहिए ता ओधी construction बड़ी simple है as compared to brighton honeycomb जो कि इस दूसरी टाइप है जो कि इसी बात है discuss करांगे से अगला point यह जड़ा ordinary honeycomb weave जड़ा towel fabric बंदा है यह reversible fabric बंदा है ठीक है दूसरा next point pointed draft is used इस ordinary honeycomb weave नो बना ली graph paper ते अगर इस नो असी बनाना है ता स्टेट draft sorry pointed draft यूज़ किता है इंदा next है ends and picks in one repeat may be equal और unequal इस ordinary honeycomb weave नो बना ली जड़े ends ते picks है वो equal भी हो सकते ने ते unequal भी हो सकते है नेक्स्ट है it forms ridges and hollow which give cell-like appearance in the fabric रिजी सुन्दे ने एक पहाड़ी टाइप शेप बंदी है जिसना तुसी है राइट साइट ते एक ग्राफ ते देखना जा रहे हो कि यह जिसना एक यह पहाड़ी बंदी फी फ्लोट दी इसनों असी कन्ने रिजीस जड़ी पहाड़ी दार शेप बंदी है इसनों असी कन्ने रिजीस पोलोंद है जित्थे एक ग्राइट पहाड़ी दार शेप दार शेप बंदी है रिजीस ते खाली जगा़ प्रेट हूंदी है जो कि कप्ड़ेंवेस् अगला कह रहा है जी वर्टिकल रिजिस इस इस कंपोज़ आफ वार फ्लोट वर्टिकल रिजिस मेंज आज अड़ी पहाड़ी वर्टिकल ही बन दी है अवली और चे वार फ्लोट दे नल बन दी है और इस इस साइड अगर वेफ्ट साइड अगर रिज बन दी है तो वो वेफ्ट फ्लोट दे ड्वारा बनी है खाली इंडिकेट वेफ्ट फ्लोट hollow is formed where two opposite line cross each other यह जड़ा hollow है खाली जगा जड़ी गंदा की जड़ी बंदी है जोदो यह दो opposite line जड़ो यह opposite tree line जिते cross हुंदी है इस जगा ते hollow means खाली जग क्रेट हुंदी है इस पर्टिकलर वीव नू बेक पॉइंट दसना चामाँगा की honeycomb weave क्यों क्या जा रहे है honeycomb weave means जड़ा मधु मख्यां जड़ा जड़ा हुंदा है यह एस वीव दे द्वारा जड़ा फाइनल कपड़े जड़ा इस पर्टिकलर वीव दानाम honeycomb weave गया इस अगला पॉइंट कहरा है कि इट वुड वार्ट अब्सॉर्बंसी इस पर्टिकलर honeycomb weave द्वारा जड़ा या औरनरी honeycomb weave द्वारा जड़ा कपड़ा साथ बंदा पे है ओधी water absorbency level बहुत अच्छा हुंदा है क्योंकि इस particular weave देपे वार फ्लोट भी है ते वेफ्ट फ्लोट भी है कपड़े दोते है जिस कपड़े दोते है जिनना लंबा फ्लोट होएगा ओधी एक बंदिंग के एक 12 लें जड़ी लेप तो राइट साथ बल जा रहिए है तो दूसरी साथ तो राइट साथ बल जा रहिए एनो सी करने है एननो से करने है.. बंदिंग पोंट भीक सटिदश पॉंट ही कह सकते हैं ठीक है इट इस चंस्ट्रक्टिट विद इस सिंगल रॉफ बैंडिंग पॉइंट अगला पॉइंट कह रहा है इट इस तो मेक टावल और बातमेट एक टावल यह बातमेट बना ली यह यूज किती है उन्हादा कंस्ट्रक्शन प्रिंसिपल की है मींस असी इसनों ग्राफ के किस तरह कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं यह तुसी अच्छी दो तरहं दिजाइन के डिसकस करांगे पहला एह वहला और आट दिशाइन देखू एदे फिच्छ की है ऐसी एसा देजाइन है इसा आड देजाइन है डिजाइन दो थे द्राफ्ट यह तेसे हमने ऐ है लिफ्तिंग है पिले असी इजाइन पोशन डिसकस करांगे असी की आए एच डाकर एट यह एट अन्याप्स लिया एट आट तो लेफ्ट पेले असी एक नमबर तो शुरू करके यह बाइंडिंग 12 सिद्धी इंसर्ट करती उस्तो बाद आसी राइट साइट तो यह बला डाउन चाटके एत्थो अगली 12 लाइन शुरू करती फ्रम राइट टू लेफ्ट यह आसी 12 लाइन इंसर्ट करती है ताम 10 असी है एजे बाइंडिंग पॉइंट आसी कपड़े चाँ इंसर्ट कर रहे है उस तो बाद आसी कि यह थो फ्लोर देने शुरू करने है एक एक ना कि एक एक दा एक तेह एपन्ज दा था पॉइंत दो बाद फिर दूसरी साइड देखोगे त्यंदा थै फिर एक दा सब दा सो गर रहरपीट कम्रीट हुएगी ता ओप अपसेट है तेन ते एक ता इस थरह सा डाकिया एए रिज बनेगा आ रिज बनेगा with the help of war float, आ रिज बनेगा with the help of weft float ते आ वीच वोलोक्रेट हुँज़न देपने ये तो गया इस डिजाइन बारे मिंस डिजाइन दे भीचो वारफ्लोट भी है ते लिए लगन गया एक नमबर ता गे लिए एक शाफ दो नमबर ता गे लिए वरकिग्ग एक नमबर रालों अलग आए इसका के अगले ता गिदी वर्किंग पहले चार नालो अलग है इसका के अनू चार नंबर देता अनू जा नालो अनू टेता है अटमे ता गिदी वर्किंग दोर नंबर देता है इसका के अनू दोर नंबर देता उन्हें तो सब्सक्राइव नहीं कि इस पर्टिक्लरॉड डिजाइन ने बनाली सम्सक्राइव मैक्समु मैं इन शायए एक दो नेन च आपकर आ यां बदी चाथ हैं एक तो नब जा यां हगे तो आ टा नशल लेकां दम चया नहहां मुड़ीड!! नुस्त नुम्बर तो यह बहुतिए तो इस तरह फिलिंग इंडिकेट वारप खाली इंडिकेट वेतल अगिक नंबर फिक पेगी टा एक नंबर शाफ्ट उतते जाएगी बगकी दो तें चार पर निचे बैठ एं गिया पेगी जोरो दो नंबर प्लिफे फिर करेगी बाकि एक तिन चार पांज यहां टना जान गिया किक पेगी कपड़ा बनेगा टिन नंबर टे इक टिन नंबर शार्फ्ट रीजि करेगी ते दो चार पंज डाउन जान गिया इस तरह साथ हाथ शैड़ बनेगा पेगी ऐसे तरह ही बागी पिक्स देनाल जित्थे जित्थे कलर फिल किते था वो थे ओवली शाफ्ट पर्टिकुलर लिफ्ट होएगी बागी डाउन जानगी है खाली बली जगाते जाटा यह वाला डिजाइन कंस्ट्रक्ट होजगा इन्नु और री हनिकॉंग नू बनान द तो टोटल अठ बाइंडिक पोईट है एधा हाफ कर लो वन टू थी फोर चार रहत्या आगे एन्नु एस बाइंडिक पाइंडिक पाइंड बाइंड तर्न कार दें ओसे तरह ही फ्लोट देदाँ वापस एक तेन पांज दूसरी साइड एथा शूरू करके एक तेन तेन पा पांज उन्त उसी देखो गए कि ए अठ्धों थे अठ्धो तागे जड़ी वर्किंग है एक दूसरे नालों अलग है मींस एक रपीट देविचे अठ्धो तागे एक दूसरे नालों अलग कम करते पेने सो एसका कि सानु इस पर्टिकुल डिजाइन नियू बना ली आठ श यूज़ करनी है तोउत्धे अद्धे ट्राफ सा डानना था स्टेट अज़े जित्धे ग्राफ श्टेट आज़े उत्थे लिफ्टिंग सेंस्ड रिजाइन हो जबिएucharण उसे शान ती है जो इसम संब्लिफ्टिंभ आइसा सा ड़्लओ और री हनीकॉं प्ल्म नूं भी टौबल फैब्रिक बनां दी भी है ऐसका के एक कप्ड़े दा भी जड़ा सर्फेस है कप्ड़े दा जड़ा सर्फेस है टौबल दा जड़ा सर्फेस है वो रॉफ सर्फेस इन दा है यह भी औरनरी हनीकॉम दे बांग आरी हनिकाम टे बच की सी, की ओदे विचे end day pics equal भी हो सगदेनें, unequal भी हो सगela집ल inflos baat Brotën हनिकाम which is, ज्यaday saathe ends and nd Tiks मिर्पीट टे विचो उमेशा equal हों देने disp tow और वसे तरह in it is produced by state draft इव इस नू बना ली असी हमेशा state draft दा उस करने यॉश्क करने सी, it is constructed with the help of double row of binding point. इस ब्राइटन हनी कॉम नु कंस्टक्ट करन ली, असी double row of binding point यूस करने हैं, बट और हनी हनी कॉम दे भीच असी single row of binding point यूस करने सी, number of thread in a repeat should be multiple of 4, इस दे भीच जिनने भी तागे असी एक repeat दे भीच यूस करने हैं, ओ साथे it should be multiple of 4 दे होनी चाहिए हैं, असी इस particular design दे भीच float the length किस दे रहा calculate करांगे, मालों साथे को repeat size दे भीचे 16 तागे, 16 नू डवाइड किता 2 दिनाल साथे को आगे x, x आगे साथे को, 16 डवाइड दो दिना आगे 8, so x is, x is equal to 8, अगे किये x minus 1 means 8 minus 1 is equal to float length, 8 minus 1 is equal to 7 को साथे float length आ लेगी, ते, it is also used to make towel and bath mat, ये भी साथे जड़ा जड़ा, ये जड़ा बैटन हनी कोम दे दोना जड़ा कप्ड़ा बनता है, ये भी towel ते bath mat नाली यूस किता है यांदा, असी अपनी next slide दे विच, Brighten Honeycomb नू ग्राफ पर परती किस्ता construct कर सकते हैं, असी ओवला procedure आसी further discuss करांगे, भून असी इस Brighten Honeycomb design दे विचे, आसी 16 में 16 दा graph लिया, 16 एंड दे 16 देग, तानू दसे गया ही कि इस Brighten Honeycomb नू construct करांगे, असी double row of binding point insert कर दे हैं, पहले असी simple binding point insert किते हैं from left to right, उस तो बाद असी from right side to left side double row of binding point insert करांगे, एं insert करन दो बाद तानू में दसे हैं कि एजी float length इस Brighten Honeycomb देवचाई सी किस्ता calculate कर सकते हैं, 16 by 16 दा design है, 16 divided दो किनना आगया, 8, 8 minus 1 किनना आगया, 7, इस particular design देवचे जड़ी साथी float length होएगी, that it will be maximum 7, उन्तो सिया देखो, अत्तों शुरू होके, red नू विच लाएके, total साथी, बंदी float length 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, उसी तरह maximum float length, यही 7 दी है, red नू include करके, filling indicator पारफख, यही maximum 7 दी है, ते यही maximum 7 दी है, यहे digest है , यह cabeza weighs, यह analysis है, यह response है, bushyn किसच लान क्या है, 1, 3, 5, 7, 5 , 3, 1 इस pattern देवचाşιendar Zwolema ridenses भनावागे, यह इसन्तों देखो, यह एस रेड बले नूँ प्लोट गाके, एक रेड बले नूँ लेके तेन, पांच, साथ मैक्समिन फ्लोट आ गया, वह उनु डिक्रीजिंग वाटर बैक चे चल्पो, साथ बाद फिर पांच, तेन, ते एक, एसे तनी एते सामने, एनु एक, तेन, पांच, साथ मैक्समिन आ उसे बाद फिर रिवर्स चल्पो, पांच, तेन, ते एक, उसे बाद यह वाला भी मैक्समम, रेड नूँ निक्लोट करके, साथ, एनु लेके, पांच, एनु लेके, तेन, ते एक, उसे बाद यह एदे ऑपजिट, एनु लेके, साथ, पांच, तेन, ते एक, साथ दा मैक्स पांच दाएगा, पांच, देन, तेक, नोन इस रिपीट देविच जड़े 16 अगे, इस 16 अगे एक दूसरे नालों अलग कम करदे पैने, आगर एक डिजाइन देविच जिनने नमबर ओफ थ्रेट एक दूसरे नालों अलग कम करणे अन्गे उस डिजाइन नालों इस अन्गों ओनिया नमबर ओफ यूस करने पनिया, तो एथे 16 अगे अलग कम करदे पैने एक रिपीट विच है, आची 16 अगे इस 16 अगे दूसरे दूसरे यूस करणे, तो ओनान नालों बनालों जिलाइद द्राफ्ट यूस करणे, तो अगर किसे भी जिस दूसरे दिजाइन, तो अगर जिक्स अगर प्रिफ यूस करणे नालों जिए प्रेंजाइन सेब तो जिस तरह साप ततरह साब तो फिल करना नाली में तूसरे हैम और सब्रक्म देर बनें ऐसे अप्र प्रेफिश नहीं बनें से अध्रेक फ्लोट मुंहिए यह गरीक देख दर में दो जबंद ए तॉ ओ आए दर में है यहेरे स्वित जुलड़ कोई कि ट्वाइच जो से तरहें, आता दो नमबर दिजाइन ताटा, ब्राइटन हनीकॉम तो दोही तेखो, जिसरा अप्रोपरी जिसरा, मधू मक्ही ता चत्ता जड़ा होंदा, उस तरहां ताटा दा डिजाइन बनेधा, वेचे खाली जगा, जू उजा जड़ा, विच ए लीड़ा, जुन्व अगर दोने डिजाइन बनाइए तो उसनों फैब्रीक देविचे किस तरांदे दिखाए नहीं, मैंनों उमीद है, यह ताननों मेरे वलो दत्ता है, यह वला लेक्चर ताननों समझ आ गया हुगा, अगर ताननों किसे तरांदी कोई परशान्नी होएंगे ताथ उसी मैंनों प